Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक काफ़ी important topic exam point of view से। टॉपिक का नाम है first and biggest in India 2024। तो देखिए, यहाँ पे हम जो भी Current Affairs के First in India वाले क्वेश्चंस होते हैं फ्रेंड्स, इनको इस वीडियो में कवर करेंगे। अप्रैल तक ये पूरी वीडियो अपडेटेड है। तो यहाँ पे मैंने सारे क्वेश्चंस फ्रेंड्स सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चंस हम इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आपके फर्स्ट क्वेश्चन से। देखिए, पहला क्वेश्चन है, where will be the North India's first government homeopathic college to be established. आपको बताना है कि उत्तर भारत का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज जो है इसको कहाँ पर स्थापित किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है फ्रेंड्स ये है कथुआ, जम्मू कश्मीर में। तो यहाँ पे नॉर्थ इंडिया का जो पहला गवर्नमेंट होम्योपैथिक कॉलेज है इसको कथुआ जम्मू कश्मीर में स्टैब्लिश किया जाने वाला है। इसके बारे में डिटेल में समझते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए। इसको अनाउंस किया गया हमारे union minister of state independent charge में है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। और इसको देखिए कहाँ पर स्टैब्लिश किया जाएगा। नॉर्थ इंडिया का जो पहला गवर्नमेंट होम्योपैथिक कॉलेज है इसको जसरोता एरिया में कथुआ डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर में स्टैब्लिश किया जाने वाला है। इसको जो है आठ एकड़ के एरिया में बनाया जाएगा और इसकी जो लागत है बनाने की ये अस्सी करोड़ होने वाली है। अगला question, where has been India's first Ayurvedic cafe opened. तो भारत का पहला आयुर्वेदिक कैफ़े कहाँ पे खोला गया है फ्रेंड्स? इसको खोला गया है न्यू दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बारे में देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे the Maharishi Ayurvedic hospital in Shalimar Bagh Delhi is making headlines for its in house restaurant Soma the Ayurvedic kitchen. This restaurant is being hailed as the first Ayurvedic kitchen in India. तो यहाँ पर फ्रेंड्स इंडिया का जो पहला आयुर्वेदिक किचन है इसका नाम जो है ये है सोमा द आयुर्वेदिक किचन। और ये कहाँ पर है? ये लोकेटेड है महर्षि आयुर्वेदा हॉस्पिटल जो कि शालीमार बाग न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। अगला question, which of the following in is the India's first A I based film whose trailer has been launched recently in April 2024। तो देखिए निम्नलिखित में से कौन सी भारत की पहली एआई आधारित फिल्म है जिसका ट्रेलर हाल ही में अप्रैल में लॉन्च किया गया। तो फ्रेंड्स पहली एआई बेस्ड फिल्म जो है ना ये होने वाली है एरा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, ध्यान रखिएगा। इसके बारे में जानें तो देखिए फ्रेंड्स इसके प्रोड्यूसर जो हैं ये हैं बिग फिल्म्स मीडिया। इसको डायरेक्ट किया गया है सैम भट्टाचार्य जी के द्वारा। इसके बारे में देखिए, the trailer of Era offers a glimpse into the dark underbelly of AI technology, highlighting its potential misuse and negative repercussion. तो यहाँ पर जो है फ्रेंड्स इरा का ट्रेलर एआई तकनीक की अंधेरी बुनियाद की एक झलक पेश करता है जो इसके संभावित दुरुपयोग और नकारात्मक नतीजों का प्रकाश डालता है। नेक्स्ट रहेगा, who has inaugurated India's first automobile in plant railway siding. तो भारत का पहला automobile in plant railway siding का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किया गया है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा।
नेक्स्ट देखिए, which of the following is the Indian first Indian company certified with ASI performance standard. इसका राइट आंसर हो जाएगा बालको। इसके बारे में डिटेल में देखिए, Chhattisgarh based Bharat aluminium company limited, जिसका यहाँ पे बालको का ये फुल फॉर्म है भारत एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड। ये एक यूनिट है जो कि आता है अंडर वेदांता एल्यूमिनियम। ये बन गया है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला ऐसा इंडियन कंपनी जो कि एएसआई परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड से सर्टिफाइड है। Next question, who has inaugurated India's first integrated oil palm processing unit by 3F oil palm? इसका राइट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, where has India's longest signature stay bridge Sudarshan bridge has been inaugurated. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भारत का सबसे लंबा ब्रिज है जिसका नाम है सिग्नेचर स्टे ब्रिज या फिर सुदर्शन ब्रिज भी हम इसे कहते हैं। आपको बताना है इसको कहाँ पर इनॉग्रेट किया गया है। इसको इनॉग्रेट किया गया है द्वारका गुजरात में। इसका उद्घाटन किसने किया? इसका inauguration prime minister Narendra Modi ji ने किया। फाउंडेशन स्टोन इसका अक्टूबर 2017 में रखा गया था। और फ्रेंड्स इसे जो है अर्लियर सिग्नेचर ब्रिज के नाम से जाना जाता था और इसको बनाने की लागत कितनी है, ये है 979 करोड़। और ये जो ब्रिज है ये किसको कनेक्ट करता है? ओखा मेनलैंड को बेत द्वारका आइलैंड से कनेक्ट करता है। आगे बढ़ते हैं, where has Adani group launched South Asia's largest ammunition and missile complex? तो अडानी ग्रुप ने दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद और मिसाइल कॉम्प्लेक्स कहाँ लॉन्च किया? फ्रेंड्स इसको लॉन्च किया गया है, राइट आंसर हो जाएगा कानपुर उत्तर प्रदेश में। तो इसका जो मेन यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है ये है कि to produce small and medium large calibre ammunition for the armed forces, paramilitary forces and police. तो इसका मेन जो एम है ये है कि जो भी सशस्त्र बल है, इसके साथ अर्धसैनिक बल हैं, पुलिस है, इनके लिए छोटे, मध्यम और बड़े कैलिबर गोला बारूद का उत्पादन करना। और इसका गोल ये रहने वाला है कि ये प्रोड्यूस करेगा 2 lakh rounds of large calibre artillery and tank ammunition annually by 2025। Next, in which state of India has the world's first Vedic clock been installed? तो भारत के किस राज्य में दुनिया का पहला वैदिक घड़ी स्थापित किया गया? इसका राइट आंसर है उज्जैन, मध्य प्रदेश। इसके बारे में देखिए, पहला वर्ल्ड का पहला वैदिक क्लॉक है जिसे यहाँ पे उज्जैन डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में स्टैब्लिश किया गया, रखा गया है। और ये शो करेगा टाइम को according to the ancient Indian traditional calendar. और इसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो है वर्चुअली इनॉग्रेट किया गया था। ये क्लॉक फ्रेंड्स एक टावर पर इंस्टॉल की गई जिसकी हाइट 85 फीट है। कहाँ पर? जंतर मंतर में। कब? मार्च फर्स्ट 2024 को। अगला question, what is the name of India's first septic tank cleaning robot? तो भारत के पहले सेप्टिक टैंक सफाई रोबोट का नाम क्या है? इसका नाम है फ्रेंड्स होमोसेप एटम।
तो इसका जो आप नाम देख रहे हैं होमोसेप एटम, इसका नाम रखा गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या होने वाला है यहाँ पे? क्लीनिनेस को प्रमोट करना। देखिए, to eliminate the practice of manual scavenging and promote cleanliness campaign across country. तो जो भी यहाँ पर मैनुअली यहाँ जो क्लीनिंग की जाती थी उसको रोक करके रोबोटिक क्लीनिंग को ये बढ़ावा देता है और क्लीनिनेस को ये प्रमोट करता है। नेक्स्ट रहेगा, in February 2024 Prime Minister Narendra Modi has laid the foundation stone of which state's first railway station Rangpo station. देखिए फ्रेंड्स, पहला रेलवे स्टेशन है ये किस स्टेट का, आपको बताना है रैंगपो स्टेशन। तो रैंगपो स्टेशन है पहला रेलवे स्टेशन सिक्किम स्टेट का। इसके बारे में देखिए फ्रेंड्स, अभी तक सिक्किम में कोई रेलवे लाइन नहीं थी। यहाँ पर जो है कनेक्टिविटी के लिए रोड और एयर का इस्तेमाल किया जाता था। ठीक है, अभी जो है यहाँ पे रेलवे लाइन लगाई गई है। नेक्स्ट रहेगा, where has the 120 feet high country's first copper clad biggest Bapu tower dedicated to the father of nation Mahatma Gandhi been established. तो फ्रेंड्स इसको यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया है पटना बिहार में। नेक्स्ट रहेगा, who has inaugurated the pilot project of world's largest cooperative grain storage scheme on February 2024? Correct answer है फ्रेंड्स नरेंद्र मोदी। देखिए इसके बारे में फ्रेंड्स, इस स्कीम को लॉन्च किया गया है अंडर सहाकर से समृद्धि प्रोग्राम और इसको भारत मंडपम न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया था इस इवेंट को। और इसका ऑब्जेक्टिव होगा to operate PACS by linking them with NABARD. और पैक्स यहाँ पे क्या है, पैक्स होती है प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी, तो इसको जो है ये नाबार्ड से लिंक कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, where will India's largest green hydrogen production centre be established. देखिए भारत का जो सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन उत्पादन केंद्र है, इसकी स्थापना कहाँ पर की जा रही है फ्रेंड्स? इसको स्थापित किया जाएगा विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में। India's largest green energy plant in Visakhapatnam Andhra Pradesh by NTPC Green Energy Limited. तो इसको स्टैब्लिश किया जाएगा NTPC Green Energy Limited के द्वारा और इसका ऑब्जेक्टिव होगा फ्रेंड्स यहाँ पे to make India a global hub in the field of production, utilization and export of green hydrogen and its derivative. Next, which has become the first state of India to issue more than 1 crore Ayushman cards. देखिए 1 करोड़ से अधिक आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स असम। ठीक है, तो असम बन गया है पहला ऐसा इंडियन स्टेट जिसने 1 करोड़ से ज़्यादा आयुष्मान कार्ड्स यहाँ पे इशू किए हैं। और आयुष्मान भारत जो स्कीम है इसको बजट 2018 में अनाउंस किया गया था। इसके दो मेन पिलर्स क्या थे? इसके मेन पिलर्स हैं establishing 1 lakh health and wellness centres. तो 1 lakh health and wellness centre को अक्रॉस कंट्री स्टैब्लिश करना इसका मेन एम है। नेक्स्ट है to connect 10 crore families with health insurance cover up to 5 lakh per annum. तो ये दोनों इसके दो मेन पिलर्स हैं। Next, who has become India's first female pitch curator? Bharat की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी है? फ्रेंड्स ये बन गई हैं जसिंथा कल्याण।
अगला है who has become the first Indian pilot to embark on space tourism with Blue Origin. Right answer हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे गोपी तोटाकूरा। इनके बारे में देखिए, Gopi Thotakura is making history as an first Indian pilot to venture into space as a tourist joining Blue Origin's NS twenty five mission. Collaborating with NASA, Blue Origin aims to establish a private international space station, paving the way for expanded space tourism opportunities. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले इंडियन पायलट जो कि स्पेस टूरिज्म में हिस्सा ले रहे हैं ये बन गए हैं गोपी तोटकूरा। और ये जो आप मिशन देख रहे हैं ना, ये किस कंपनी ने स्टार्ट किया है? ब्लू ओरिजिन नामक कंपनी ने स्टार्ट किया है और इसके, इसमें जो है इनको लिया गया है। ठीक है, अगला question, in which state has India's first skill India centre been inaugurated? Right answer हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे संबलपुर, उड़ीसा। चलिए इसके बारे में देखिए, इसको इनॉग्रेट किया गया हमारे union minister of education and skill development and entrepreneurship, ये है धर्मेंद्र प्रधान। और इसका ऑब्जेक्टिव है फ्रेंड्स यहाँ पे to enhance the skill of youths with the help of skill training programme, specially focusing on job roles in new age. तो ये जो है फ्रेंड्स, ये एम करता है स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को, और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Ministry of skill development and entrepreneurship के अंदर आता है। अगला रहेगा who has become the first women scientist to win the G D Birla award for scientific research. Very very important question. देखिए ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में देखे जाते हैं। यहाँ पर वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जी डी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक जो है ना, ये बन गई हैं अदिति सेन डे। इनको ये अवार्ड क्यों दिया गया है? इनकी जो भी फ्रेंड्स कंट्रीब्यूशन रही है in the field of quantum information and computational research, इसके लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया। अगला question, which state will become the first state in India to provide helicopter emergency medical service? देखिए friends, helicopter emergency medical service देने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है उत्तराखंड। इसके बारे में बात करें तो इंडिया का पहला हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विस इसको लॉन्च किया गया उत्तराखंड में, और ये ऑपरेट करने वाला है अंडर प्रोजेक्ट संजीवनी। ठीक है, और ये कवर करेगा 150 किलोमीटर के रेडियस को। इसका ऑब्जेक्टिव होगा to ensure timely transportation of accident victims and patients from hilly areas to AIIMS. तो यहाँ पे जो भी दुर्घटना पीड़ित होंगे, मरीज होंगे, उनको पहाड़ी इलाकों से एम्स तक समय में पहुँचाना, ये इसका मेन एम होने वाला है। नेक्स्ट है, Tata Trust has announced the inauguration of India's first small animal hospital in which state? यहाँ पे देखिए भारत के पहले छोटे पशु अस्पताल का उद्घाटन करने की घोषणा टाटा ट्रस्ट ने की है। इसको कहाँ पर ओपन किया जा रहा है? इसको ओपन किया जा रहा है फ्रेंड्स मुंबई, महाराष्ट्र में। बात करें इसके बारे में तो मुंबई के महालक्ष्मी एरिया में इसे स्टार्ट किया गया है 2.2 एकर्स के एरिया में, और इसका मेन पर्पस होगा this hospital will have twenty four into seven facility for dogs, cats, rabbits and other small animals.
अगला question, who has become the first foreign leader to visit Ram Mandir in Ayodhya, Uttar Pradesh? तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर का दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बने हैं? फ्रेंड्स, ये बन गए हैं बिमन प्रसाद। ये कौन है? ये डेप्यूटी पीएम है फिजी के, जो कि बन गए हैं पहले ऐसे फॉरेन लीडर जो कि राम मंदिर अटेंड किए। अगला रहेगा who has become the first bowler in cricket history to reach in the top of all three formats of cricket. Correct answer है जसप्रीत बुमराह। नेक्स्ट है which will become the first state of India to have 21 airports by the end of 2024। Again very important question, 2024 के अंत में 21 हवाई अड्डों वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? ये बन जाएगा उत्तर प्रदेश। बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे कौन-कौन से एयरपोर्ट हैं, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे जो भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं उनके बारे में। तो पहला है यहाँ पे महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि अयोध्या का एयरपोर्ट है। नेक्स्ट है कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कुशीनगर में है। चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट लखनऊ में, लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाराणसी और नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट नोएडा। अगला question, which has become the first state of India to implement uniform civil code after independence? तो आज़ादी के बाद समान नागरिक संहिता लागू करने वाला भारत का पहला राज्य जो है ये बन गया है उत्तराखंड। इसके बारे में डिस्कस करें तो देखिए पहला स्टेट जिसने अडॉप्ट किया है यूनिफॉर्म सिविल कोड को ये गोवा है, जिसको पोर्टुगल के रूल के टाइम पे इसे अडॉप्ट किया गया था। और फ्रेंड्स यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात की जाए तो ये हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 44 में दिया हुआ है। फ्रेंड्स आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जी के और Current Affairs की जो पी डी एफ्स होती है ना, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं इस वेबसाइट में आपको ये सारी पी डी एफ्स मिल जाएंगी। और साथ में फ्रेंड्स यहाँ पे आपके लिए मंथली Current Affairs जनवरी और फरवरी का भी लॉन्च कर दिया गया है। यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज हर एक important questions related to Jan and month, Jan and February Current Affairs मिल जाएंगे। तो आपको इस वेबसाइट में ये अवेलेबल हैं, अगर आप चाहें तो इस वेबसाइट में जाके बाय कर सकते हैं। टॉपिक पर वापस आते हैं। अगला question, who has become the first women to become the head of central industrial security force? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F की प्रमुख बनने वाली पहली महिला कौन है? तो इसका राइट आंसर है नीना सिंह। अगला है what is the name of female robot astronaut who will fly in space before Gaganyaan mission 2024? तो उस महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री का नाम बताना है आपको जो गगनयान मिशन से पहले अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी। तो ये है friends Vyommitra. Next, according to first snow leopard census in India, which state और union territory has highest population of snow leopard? Very important question. देखिए आपको बताना है कौन सा ऐसा स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जहाँ पर हाईएस्ट पॉपुलेशन स्नो लेपर्ड की देखी जाती है। तो फ्रेंड्स ये देखा जाता है लद्दाख में, जहाँ पे 477 स्नो लेपर्ड्स देखे गए हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, where in India India's largest defence equipment exhibition being organised in February?
देखिए, आपको बताना है फरवरी में भारत की सबसे बड़ी रक्षा उपकरण प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ पे किया गया था? इसका राइट आंसर है पुणे, महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स, इस इवेंट को फरवरी 26, 2024 को ऑर्गेनाइज किया गया और ऑब्जेक्टिव देख लीजिए, to provide information about various industrial friendly activities and policies of DRDO to the defence sector industries, specially MSME and startups. तो यहाँ पर रक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए उद्योग, विशेष रूप से सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम और स्टार्टअप को डीआरडीओ की विभिन्न उद्योग अनुकूल गतिविधियों तथा नीतियों के बारे में जानकारी प्रदान करना, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव होने वाला है। अगला है who has become the first Indian bowler to take 100 wickets against England in test cricket. तो आपको बताना है फ्रेंड्स कि टेस्ट क्रिकेट में इंग्लैंड के खिलाफ 100 विकेट लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? ये बन गए हैं Ravichandran Ashwin. Next question, in which district of Uttar Pradesh will the first tortoise conservation reserve centre be established? इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स गोंडा। इसके बारे में देखिए तो इसको कोलैबोरेशन जो है किया गया है with forest department, turtle survival alliance foundation India, और इसका ऑब्जेक्टिव जो है ये है to conserve turtles by establishing a turtle conservation reserve along the bank of Sarju river, a tributary of Ghaghara river. तो यहाँ पे जो टर्टल्स हैं उनको कंजर्व करने के लिए कंजर्वेशन रिजर्व बनाना इसका मेन एम है, राइट। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका, where was the first edition of French film festival organised? तो फ्रेंच फिल्म फेस्टिवल के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसको ऑर्गेनाइज किया गया था फ्रेंड्स कोलकाता में। इसको ऑर्गेनाइज किया गया कब से कब तक? 16 से 24 फरवरी तक। इनॉग्रेट किया है एक्टर अनिल कपूर और डायरेक्टर अनुराग कश्यप ने। और फर्स्ट एडिशन था जैसे हमने क्वेश्चन में डिस्कस किया। Next, which has become first north eastern state of India to achieve 100% domestic tap water connection. तो 100% घरेलू नल जल कनेक्शन हासिल करने वाला भारत का पहला उत्तर पूर्वी राज्य कौन सा बना है? तो फ्रेंड्स ये बन गया है अरुणाचल प्रदेश। इसके बारे में देख लीजिए एक बार। The central government's Jal Jeevan mission aims to provide piped water to all rural household by 2024। तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट एम करती है कि जल जीवन मिशन के तहत जो है 2024 तक सभी ग्रामीण घरों में पाइप से पानी उपलब्ध कराई जाए। Through this scheme clean water will be provided to every household. तो यहाँ पे क्लीन वाटर सबको प्रोवाइड किया जाएगा। और प्रेजेंट जल शक्ति मिनिस्टर कौन है? ये है गजेंद्र सिंह शेखावत। चलिए अगला question, who has become the first woman to be promoted to the post of Subedar in Indian army? देखिए फ्रेंड्स, भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी है? ये बन गई हैं प्रीति रजक। फ्रेंड्स प्रीति रजक है कौन? ये इंडियन स्पोर्ट्स शूटर हैं। कहाँ से बिलोंग करती हैं? मध्य प्रदेश से बिलोंग करती हैं।
चलिए अगला question, in which state in the is the country's first research based IIT satellite campus established? Correct answer है उज्जैन, मध्य प्रदेश। तो इसका एम होगा to benefit students, teacher and industrial worker in India, specially Madhya Pradesh. और Ujjain will be world class research centre in future technology which is called Deep Tech Research of IIT Indore, and Discovery Campus will be established in Ujjain. तो फ्रेंड्स फ्यूचर में जो है उज्जैन ये वर्ल्ड क्लास रिसर्च सेंटर होगा जिसे हम डीप टेक रिसर्च कहते हैं आईआईटी इंदौर का, और इस डिस्कवरी कैंपस को स्टैब्लिश किया जाएगा उज्जैन में। अगला क्वेश्चन है, Ola CEO Bhavish Aggarwal's AI startup is the India's first AI unicorn, what is its name? इसका राइट आंसर है कृत्रिम। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसके बारे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मीनिंग क्या होता है, आर्टिफिशियली डेवलप्ड इंटेलेक्चुअल एबिलिटी। और यूनिकॉर्न का मतलब क्या है, देखिए यूनिकॉर्न वो होते हैं whenever the valuation of startup is more than one billion dollar it is called unicorn startup. तो कोई भी स्टार्टअप जो है अगर उसका जो वैल्यूएशन है वन बिलियन डॉलर से ज़्यादा है तो उसे हम यूनिकॉर्न कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, in which state of India will world's first melanistic tiger safari be established? Right answer है यहाँ पे मयूरभंज, उड़ीसा। तो यहाँ पे मेलानिस्टिक टाइगर जो है ये रेयर वेरिएंट होता है बंगाल टाइगर का और इसे हम ब्लैक टाइगर के नाम से भी जानते हैं। अगला question, which university has become the first university in the country to do research on Urdu translation of Shrimad Bhagavad Gita? देखिए बताना है फ्रेंड्स आपको श्रीमद् भगवद गीता के उर्दू अनुवाद पर शोध करने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय कौन सा बना है? तो ये बन गया है Banaras Hindu university, Uttar Pradesh. The research work on Urdu version of Gita has been done by doctor Balwinder Singh of Jammu. तो इसका जो रिसर्च वर्क है इन्होंने किया है। After researching the Urdu version of Gita, Balwinder is preparing to research on Urdu translation of Ramayana. अगला question, India's first centrally funded cow sanctuary will be built in which state? तो भारत का जो पहला केंद्र वित्त पोषित गौ अभ्यारण्य है ये किस राज्य में बनाया जाएगा? फ्रेंड्स इसको बनाया जाएगा मुजफ्फरनगर, उत्तर प्रदेश में। Next, India's first highway steel slag road section has been inaugurated on which national highway? Option number A इसका राइट आंसर है एन एच सिक्सटी सिक्स। अब बात करें कि स्टील स्लैग रोड टेक्नोलॉजी है क्या, तो देखिए it is an innovative method of using steel slag, a waste generated during steel production, to build stronger and more durable roads. तो यहाँ पर जब स्टील को प्रोड्यूस किया जाता है उसका जो वेस्ट होता है स्लैग है ना, उसे हम स्टील स्लैग कहते हैं। उससे जो है मोर स्ट्रॉन्गर रोड्स को बनाया जाता है, ड्यूरेबल रोड्स को बनाया जाता है, तो इसे हम स्टील स्लैग रोड टेक्नोलॉजी कहते हैं। Inauguration of India's first national highway steel slag road section on N H sixty six to be done. ये कौन सा हाईवे है? Mumbai Goa national highway N H sixty six. Okay, चलिए अगला question, who has become the first male cricketer to play 150 matches in the history of T twenty cricket? देखिए फ्रेंड्स, टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में डेढ़ सौ मैच खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर कौन बने हैं? ये बन गए हैं Rohit Sharma. Next, which country will host the World Heritage Committee of UNESCO for the first time in July? Right answer है फ्रेंड्स इंडिया। बात करें यहाँ पे यूनेस्को की, उससे पहले देखिए इस इवेंट को ट्वेंटी फर्स्ट से लेकर थर्टी फर्स्ट जुलाई तक ऑर्गेनाइज किया जाएगा। होस्ट हमारी इंडिया है। यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. Headquarter है पेरिस फ्रांस में। स्टैब्लिश किया गया सिक्सटीन नवंबर 1945 को और इसके चीफ हैं Audrey Azoulay. Next, who has become first female DGP of Maharashtra? तो महाराष्ट्र की पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन बनी है? फ्रेंड्स ये बन गई हैं Rashmi Shukla. Next, which is India's first satellite to be launched with Falcon nine rocket? तो फ्रेंड्स फैल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च होने वाला भारत का पहला उपग्रह कौन सा है? तो ये है जी सैट ट्वेंटी। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To provide high speed broadband internet connectivity, digital video transmission and audio transmission. तो यहाँ पे इसका ऑब्जेक्टिव है इस सैटेलाइट का जी सैट ट्वेंटी का कि ये high speed broadband internet connectivity provide करे, डिजिटल वीडियो ट्रांसमिशन प्रोवाइड करे और ऑडियो ट्रांसमिशन प्रोवाइड करे। फ्रेंड्स आपका next question, which union territory has become first union territory to launch PM Vishwakarma Yojana in January? तो यहाँ पे पहली यूनियन टेरिटरी आपको बताना है जिसने पीएम विश्वकर्मा योजना को लॉन्च किया है। तो फ्रेंड्स ये है जम्मू कश्मीर और इसका मेन एम ये होगा कि to elevate and recognise the important role of artisans and craftsman individual in preserving and enriching the cultural heritage of India. तो यहाँ पे जो भी आर्टिसंस, जो कारीगर होते हैं ना, उनके रोल को रिकॉग्नाइज करना और उसे एलिवेट करना, ये इसका मेन एम होने वाला है। अगला है where will be India's first A I city to be built? Correct answer Lucknow. और इसका एम होगा friends to create a thriving hub for artificial intelligence, integrating cutting edge technology, research centre and educational institution. तो यहाँ पे एक हब क्रिएट करना है एआई का, है ना, इसीलिए एआई, पहला एआई जो सिटी बनने वाला है ये लखनऊ होने वाला है। अगला question, who has inaugurated the first all girls Sainik school in Vrindavan in Mathura district of Uttar Pradesh? Correct answer Rajnath Singh. देखिए इसके बारे में इस गर्ल्स सैनिक स्कूल का नाम क्या है? ये है संविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल और इसका गोल होगा to provide quality education to the students and provide conducive environment for education as well as joining the armed forces. Friends आपका next question, in which state India's first light house festival has been organised? तो किस राज्य में भारत का पहला लाइट हाउस महोत्सव का आयोजन किया गया? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया था गोवा में।
अगला question, UNESCO has announced which city will be made India's first city of literature. तो यूनेस्को ने अभी हाल ही में घोषणा किया है कि जो पहला यहाँ पे सिटी ऑफ लिटरेचर होगा ये है कोझिकोडे, केरला। तो फ्रेंड्स, हाल ही में यहाँ पे यूनेस्को ने अनाउंस किया है कि जो सिटी ऑफ लिटरेचर होगा ये कोझिकोडे केरला होगा और साथ में इन्होंने सिटी ऑफ म्यूज़िक का दर्जा जो है ये दिया है ग्वालियर को। अगला question, which has become the first state of India to release caste economic survey? Right answer Bihar. तो यहाँ पे देखिए इस कास्ट सर्वे में क्या हुआ। In this not only economic analysis of different classes has been done but also their economic, social and educational status has been shown on the basis of survey. तो यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे इकोनॉमिक एनालिसिस नहीं की गई है, यहाँ पे इकोनॉमिक, सोशल और एजुकेशनल एनालिसिस भी किया गया। फ्रेंड्स, आपका next question, who has become India's first female airport fire fighter? तो ये बन गई हैं दिशा नायक। अगला है India's first three D printed post office will be open in which city? तो किस शहर में भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर खुलेगा? फ्रेंड्स, इसको खोला जाएगा बेंगलुरु में। नेक्स्ट है which country has won the title of badminton Asia team championship 2024 for the first time? तो बैडमिंटन एशिया टीम चैम्पियनशिप जीतने वाला पहला, मतलब पहली बार जीतने वाला देश जो है ना, ये बन गया है यहाँ पे इंडिया। ठीक है, इंडिया की वुमेंस टीम ने इसे जीता है। इस इवेंट की बात करें तो ये फ्रेंड्स 18 फरवरी को ऑर्गेनाइज किया गया था, कहाँ पे? मलेशिया में। विनर इंडिया है, रनर अप थाईलैंड है, एडिशन इसका फिफ्थ है फ्रेंड्स। और यहाँ पे leading the Indian team in the championship कौन है? ये है पीवी सिंधु। और बात करें इसके साथ एक और important point, for the first time in the championship India has won a gold medal in any category, man and women. Next, in which state of India has digital India future skill summit been organised for the first time? तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि digital India future skill summit इसको पहली बार कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया? इसको ऑर्गेनाइज किया गया गुवाहाटी, असम में। फ्रेंड्स, इसको होस्ट किया गया था ministry of electronics and IT के द्वारा। इनॉग्रेट किया था राजीव चंद्रशेखर ने, जो कि skill development and entrepreneurship minister हैं। इवेंट फरवरी फिफ्टीन को हुआ है। और इसका, इस इवेंट का जो ऑब्जेक्टिव है ये रहा है transform India into global talent hub and benefit from the opportunities generated by emerging technologies. तो जो भी उभरती प्रौद्योगिकियाँ हैं उनके द्वारा भारत को एक वैश्विक प्रतिभा केंद्र में बदलना और उत्पन्न अवसरों को लाभान्वित करना, ये इसका ऑब्जेक्टिव होने वाला है। आगे बढ़ेंगे, India and which country have organised first meeting of joint defence cooperation committee to increase defence cooperation. तो फ्रेंड्स, भारत और किस देश ने रक्षा सहयोग बढ़ाने के लिए संयुक्त रक्षा सहयोग समिति की पहली बैठक का आयोजन किया? तो फ्रेंड्स, ये मीटिंग हुई थी between India and Kigali, Rwanda.
आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, देखिए इस इवेंट को फरवरी 2024 किगाली रवांडा में ऑर्गेनाइज किया गया था। ऑब्जेक्टिव देख लीजिए, to discuss opportunities for enhancing defence cooperation between two country, various aspects including training cooperation, joint military exercises, defence industrial cooperation were also discussed in detail. तो यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो भी डिफेंस कोऑपरेशन की अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको इन्होंने यहाँ पे डिस्कस किया है। फ्रेंड्स, अगला question, which has become first state of North East to implement old pension scheme. तो पुरानी पेंशन योजना लागू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य कौन सा बना है? तो फ्रेंड्स ये बन गया है यहाँ पे Sikkim. Option number B right answer हो जाएगा। और इसका अनाउंसमेंट किसने किया है? सिक्किम के चीफ मिनिस्टर प्रेम सिंह तमांग ने किया है। तो ओल्ड पेंशन स्कीम को वापस लाया गया है किसके लिए? स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए जो अपॉइंट हुए हैं ऑन और आफ्टर अप्रैल 1 2006। तो इंपॉर्टेंस क्या है इसका? Employees appointed on और before thirty first March 1990 will get benefits under Sikkim Service Pension Rules 1990. Next, who has become the first Indian origin Australian senator to take oath by placing his hand on Bhagavad Gita? देखिए फ्रेंड्स, भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ लेने वाले पहले भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई सीनेटर कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं वरुण घोष। नेक्स्ट है, who has become first trans women travelling ticket examiner of Southern Railway? ये बन गई हैं सिंधु गणपति। अगला क्वेश्चन है, in which state will first natural hospital of North East India opened? तो इसको ओपन किया गया है फ्रेंड्स डिब्रूगढ़ असम में। Option number B right answer हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आयुष मिनिस्टर है सर्बानंद सोनोवाल, इन्होंने फाउंडेशन स्टोन इसका यहाँ पे ले किया था। और यहाँ पे इसका नाम क्या रखा गया है? Central Yoga Naturopathy Research Institute. Objective होगा कि जो भी डिसीजेज उसको नेचुरली ये क्योर करें। Next, where will beach side startup fest be organised for the first time in India? तो फ्रेंड्स भारत के पहले बीच साइड स्टार्टअप फेस्ट का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? इसको यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाएगा मैंगलोर कर्नाटका में। वेन्यू इसका मैंगलोर कर्नाटका होगा। लीडरशिप इसकी करेंगी International Federation of Inventors Association. Objective होगा जो भी स्टार्टअप्स हैं जो एमर्ज हो रही हैं उनको प्रमोट करना। Next, where has India's largest and first of its kind mobility exhibition India Mobility Global Expo been organised? तो friends India Mobility Global Expo इसको ऑर्गेनाइज किया गया था भारत मंडपम न्यू दिल्ली में। देखिए Bharat Mobility Global Expo is an automobile expo hosted by industry association. Host किसने किया है इसको? इंडस्ट्री एसोसिएशन ने होस्ट किया है। ऑब्जेक्टिव है to represent India's capability across the entire mobility and automotive value chains. Target क्या होगा? To export approximately 30% of two wheelers produced in India by 2030। तो यहाँ पे इंडिया में जितने भी टू व्हीलर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उसमें से 30% टू व्हीलर्स को 2030 तक ये एक्सपोर्ट करने का एम रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the first Indian sailor to qualify for two Olympics? Right answer है friends option number A Vishnu Saravanan.
और ये किस खेल से बिलोंग करते हैं? याचिंग से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है, in which state has union minister G Kishan Reddy laid the foundation stone of country's first digital national museum. तो यहाँ पर केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने किस राज्य में देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला रखी है? तो फ्रेंड्स इसकी आधारशिला रखी गई हैदराबाद तेलंगाना में। आगे बढ़ेंगे, where was first BIMSTEC aquatics championship inaugurated by Anurag Singh Thakur. इसको इनॉग्रेट किया गया फ्रेंड्स न्यू दिल्ली में। कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया था? Doctor Shyama Prasad Mukherjee swimming pool complex New Delhi में इसको ऑर्गेनाइज किया गया। यहाँ पे तीन स्पोर्ट्स इवेंट को ऑर्गेनाइज किए गए थे। कौन कौन से? स्विमिंग, वाटर पोलो और जो भी डाइविंग इवेंट्स होते हैं उन्हें। नेक्स्ट है, the first joint military exercise Sada Tanseeq has been organised between armies of India and which country. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पहला जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है सादा तंसीक। ये इंडिया और किसके बीच में ऑर्गेनाइज किया गया? इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में इसे ऑर्गेनाइज किया गया। और इसका जो वेन्यू है ये था महाजन, राजस्थान। फ्रेंड्स अगला question, India's first clean food street Prasadam has been unveiled in which state? Right answer है फ्रेंड्स उज्जैन, मध्य प्रदेश। इसके बारे में देखिए, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर है डॉक्टर मनसुख मांडविया, इन्होंने इनॉग्रेट किया है कंट्री का पहला healthy and clean food street. Objective होगा to connect common citizen across the country with pure and safe local and traditional food. तो जो भी पूरे देश में जो आम नागरिक हैं उनको शुद्ध और सुरक्षित स्थानीय और पारंपरिक भोजन से जोड़ना, ये इसका ऑब्जेक्टिव होने वाला है। नेक्स्ट है, in which city has union minister Sarbananda Sonowal presided over the meeting of first inland waterways development council? Right answer है फ्रेंड्स इसका कोलकाता, वेस्ट बंगाल। अगला है, in which city of Uttar Pradesh has first floating restaurant been inaugurated by Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में पहले फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया? तो इसका उद्घाटन किया गया है फ्रेंड्स प्रयागराज में। और देखिए ऑब्जेक्टिव होगा इसका to promote tourism in Sangam city Prayagraj, providing an experience to the local people and tourist surrounded by the natural beauty of Yamuna. तो यहाँ पर संगम शहर, जिसे हम प्रयागराज के नाम से जाते हैं, में पर्यटन को बढ़ावा देना, स्थानीय लोगों को और पर्यटकों को यमुना की प्राकृतिक सुंदरता से घिरे घिरा एक अनुभव प्रदान करना, ये इसका मेन एम है। नेक्स्ट देखिए, which is the first state to launch India's first submarine tourism venture? Right answer Gujarat. अगला है, इन विच स्टेट और union territory of India was the first edition of Dogri version of constitution released? तो भारत के किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में संविधान के डोगरी संस्करण का पहला संस्करण जारी किया गया? फ्रेंड्स इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा option number A, Jammu Kashmir.
तो हमारे union minister of law justice and parliamentary affairs हैं किरण रिजिजू, इन्होंने रिलीज़ किया है first edition of Dogri constitution. इसका ऑब्जेक्टिव है friends to promote linguistic diversity and preserve the cultural heritage of country. चलिए आगे बढ़ेंगे। In which state was North India's first nuclear plant established? तो फ्रेंड्स उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र स्थापित कहाँ पर किया गया है? इसे स्थापित किया गया हरियाणा में। देखिए इसके बारे में, a new nuclear plant will be built in Gorakhpur Haryana. This will be first nuclear plant in North India. तो इसको गोरखपुर हरियाणा में स्टैब्लिश किया जाएगा। नॉर्थ इंडिया का ये पहला न्यूक्लियर प्लांट है। पहला फेज़ इसका फ्रेंड्स 2025 में कंप्लीट हो जाएगा और सेकेंड फेज़ 2028 में कंप्लीट होगा। Next, NCERT launches India's first national assessment regulator, what is its name? तो एनसीईआरटी ने भारत का पहला राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक लॉन्च किया है, इसका नाम आपको बताना है। फ्रेंड्स इसका नाम है परख। परख के बारे में जानते हैं। पहले बात देखिए इसका full form, performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development, ये इसका फुल फॉर्म है। इस परख का गोल क्या है देखिए, to establish norms, standards, guidelines for student assessment and evaluation for all recognised school boards in country, ये इसका एम होगा। Next question, which has become first state in country to implement blindness control policy? Very important question. तो अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये बन गया है राजस्थान। यहाँ पे बात करें इसके बारे में तो देखिए, for the first time in country blindness control policy has been implemented by government of Rajasthan. Okay, objective है bringing light to the lives of more than 3 lakh visually impaired people in the state. तो राज्य में 3 लाख से अधिक दृष्टिबाधिता से पीड़ित लोगों में जीवन में रोशनी लाना, ये इसका मेन एम है। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, अगला question, who has become India's first Dalit chief information commissioner? तो भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? ये बन गए हैं Hiralal Samaria. Friends Hiralal Samaria twelfth chief information commissioner हैं। इसके साथ चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर को कौन अपॉइंट करते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इन्हें अपॉइंट करते हैं। अगला है, where is India's first artificial intelligence school Santhigiri Vidya Bhavan opened? तो देखिए फ्रेंड्स, इंडिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल जिसका नाम है शांतिगिरी विद्या भवन, इसको ओपन किया गया है तिरुवनंतपुरम केरला में। देखिए इसको इनॉग्रेट किया गया किसके द्वारा? फॉर्मर हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी के द्वारा इसको यहाँ पर इनॉग्रेट किया गया है। This school has been started in collaboration with I learning engine America and Vedic e school. तो किसके कोलैबोरेशन के साथ इसको यहाँ पे लॉन्च किया गया? आई लर्निंग इंजन और वैदिक स्कूल। ठीक है, A I in school, the help of artificial intelligence will be taken in teaching children in India's first A I school. तो यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करके जो है बच्चों को यहाँ पे पढ़ाया जाएगा।
अगला question, what is the name of first space based Indian mission to study the sun? देखिए फ्रेंड्स, सूर्य का अध्ययन करने वाला पहला अंतरिक्ष आधारित भारतीय मिशन का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इसका नाम है Aditya L one. Very very important question friends, इसका डिटेल वीडियो जो है ना हमारे चैनल में आपको मिल जाएगा आदित्य एल वन के बारे में, तो अगर आपने देखा नहीं है उसको ज़रूर देख लीजिए। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने उस वीडियो में कवर किए हुए हैं। आदित्य एल वन की बात की जाए फ्रेंड्स तो देखिए the spacecraft was placed in the halo orbit around the Lagrange point L one of sun earth system which is about 1.5 million kilometre from earth. तो इसको ये जो है आदित्य एल वन को लॉन्च किया गया था और हाल ही में जो है ये अपने पॉइंट पर, जो पॉइंट है एल वन पॉइंट, यहाँ पे ये पहुँच चुका है, जो कि अर्थ से कितना दूर है, 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है। किस रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया था? P S L V X L C fifty seven से इसे लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है which will become India's first wetland city. तो भारत का पहला आर्द्रभूमि वेटलैंड शहर कौन सा बनेगा? फ्रेंड्स ये बन गया है उदयपुर, राजस्थान। देखिए वेटलैंड क्या होता है? It is an land area where a large part of ecosystem is saturated with water और सबमर्ज्ड इन परमानेंटली और एवरी ईयर। तो यहाँ पे वेटलैंड वो होता है जिसमें से जो मेजर पार्ट होता है ना इकोसिस्टम का, वो पानी में होता है, उसे हम वेटलैंड कहते हैं। Next, where was India's first solar energy city inaugurated? Right answer है सांची, मध्य प्रदेश। देखिए solar energy is energy obtained directly from sun, और सांची को हम वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्यूमेंट साइट के नाम से भी जानते हैं। तो टोटल यहाँ पे 8 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी जो है प्रोड्यूस होगी सोलर एनर्जी के यूज़ से। अगला है where is India's first cartography museum opened? Very very important. Bharat का पहला जो मानचित्र कला संग्रहालय है इसको खोला गया है फ्रेंड्स मसूरी, उत्तराखंड में। नेक्स्ट है where has India's first Vedic theme park Ved one park been inaugurated? तो फ्रेंड्स इसको यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है नोएडा, उत्तर प्रदेश में। अगला है where has the world's first portable hospital Arogya Maitri aid cube been unveiled? इसको यहाँ पे अनवील किया गया है गुरुग्राम, हरियाणा में। फ्रेंड्स डिटेल में डिस्कस करें, the project is called Bhishma. तो इस यहाँ पे जो प्रोजेक्ट है इसे हम भीष्म के नाम से जानते हैं, जिसका फुल फॉर्म है Bharat health initiative for Sahyog Hita and Maitri. It is a disaster hospital which include everything from operation theatre to X-ray and lab for testing blood sample and ventilator. तो यहाँ पे जो है सब कुछ होता है। यहाँ पे ऑपरेशन थिएटर भी है, एक्सरे के लिए लैब्स भी हैं, ब्लड टेस्टिंग के लिए भी लैब्स हैं, वेंटिलेटर्स हैं, सब कुछ यहाँ पे होते हैं। It has been named Arogya Maitri and the box has been named Arogya Maitri cube.
आगे बढ़ेंगे। Next question, for the first time in Asia which nuclear reactor centre is being converted into museum for public. तो देखिए फ्रेंड्स, पहले ये एक न्यूक्लियर रिएक्टर था जिसको अभी कन्वर्ट करके एक म्यूजियम बना दिया गया। आपको इस न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम बताना है। तो ये है अप्सरा न्यूक्लियर रिएक्टर जो अभी म्यूजियम में कन्वर्ट किया जा रहा है। देखिए इंडिया का पहला ये न्यूक्लियर रिएक्टर था, 67 ईयर ओल्ड ये न्यूक्लियर रिएक्टर है जिसको अभी यहाँ पे कन्वर्ट किया जा रहा है म्यूजियम में। This was the first nuclear reactor not only in India but in entire Asia. Very important point, पूरे एशिया का ये पहला न्यूक्लियर रिएक्टर था। स्टैब्लिश किसके द्वारा किया गया था? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर बाग के द्वारा। Next, where has India's first cannabis medicine project been launched? ये लॉन्च हुआ है फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर में। देखिए, the cannabis medicine project launched in collaboration with Canadian firm IndusCan aims to explore the medicinal potential of cannabis to benefit patients with neuropathy, cancer and epilepsy. तो फ्रेंड्स इस प्रोजेक्ट को जो है कोलैबोरेटली लॉन्च किया गया। किसके साथ कोलैबोरेट किया गया? कैनेडियन फर्म है इंडसकैन, इसके साथ। और ये क्या एम करता है? तो जो भी यहाँ पे मेडिसिनल बेनिफिट्स होते हैं कैनबिस के, ताकि ये ट्रीट कर सके यहाँ पे न्यूरोपैथी, कैंसर, एपिलेप्सी, इसको ये एक्सप्लोर करना चाहते हैं इस प्रोजेक्ट के द्वारा। Next, which has become first constitutional literate district of India? तो भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? ये बन गया है फ्रेंड्स कोल्लम, केरला। कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट का मतलब यहाँ पे क्या है? तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट मतलब ये होता है यहाँ पे लोगों को हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में साक्षर बनाना, ठीक है। Next question, which has become the first state in India to have hallmarking centre in all district? तो कौन से स्टेट में बताना है आपको कि हर एक डिस्ट्रिक्ट जो स्टेट के हैं वहाँ पर हॉल मार्किंग सेंटर हैं। तो ये है friends Kerala. Next, who has become the first women to sky dive from 21,500 feet near Mount Everest? तो माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला कौन बनी है? ये बन गई हैं शीतल महाजन। ये कौन से स्टेट से बिलोंग करती हैं? महाराष्ट्र से। अगला है where is India's first international multi modal logistic park being developed? Right answer Jogighopa, Assam. देखिए फ्रेंड्स लॉजिस्टिक पार्क है क्या? तो logistic park is an advanced system for storing food items. These park have cold storage and other facility with the help of which goods brought from the all over country can be stored in it. तो फ्रेंड्स बेसिकली ये स्टोरेज सिस्टम होता है, यहाँ पे जो फूड आइटम्स हैं उनको स्टोर किया जा सकता है। अगला है which has become the first state of India to complete 100% rail electrification. तो 100% रेल इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट करने वाला पहला स्टेट जो है ना ये बन गया है Haryana. Next, India's first under sea road tunnel was built in which city? तो इसको बिल्ड किया गया है फ्रेंड्स मुंबई में।
अगला है which village will be developed as India's first carbon neutral village? Correct answer Bhiwandi taluka, Maharashtra. तो यहाँ पे इसका ऑब्जेक्टिव होगा to reduce carbon emission and promote sustainable practices for clean and green environment. आगे बढ़ेंगे, which became India's first open defecation free district? तो देखिए भारत का पहला ओडीएफ प्लस जिला कौन सा बना है? ये बन गया है फ्रेंड्स यहाँ पे वायनाड, केरला। देखिए ओडीएफ प्लस विलेज का मतलब यहाँ पे होता है कि यहाँ पे कंप्लीट बैन है ओपन डिफिकेशन में और यहाँ पे हर एक ग्राम पंचायत में एक कम्युनिटी टॉयलेट होता है। अगला, which state's private news channel has launched India's first regional artificial intelligence news anchor Lisa? तो भारत के पहले क्षेत्रीय कृत्रिम बुद्धिमत्ता समाचार एंकर लीजा को किस राज्य के निजी समाचार चैनल ने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स इसको लॉन्च किया गया है उड़ीसा के द्वारा। अगला है, who has become Asia's first women loco pilot to operate Vande Bharat express train? Correct answer इसका हो जाएगा Surekha Yadav. Next, who has launched India's first gene therapy for cancer? तो कैंसर के लिए भारत की पहली जीन थेरेपी किसने शुरू की? इसको शुरू किया गया है फ्रेंड्स द्रौपदी मुर्मू हमारे प्रेसिडेंट के द्वारा। देखिए, the president of India Shrimati Draupadi Murmu launched India's first home grown gene therapy for cancer at IIT Bombay. कहाँ पर? आईआईटी बॉम्बे में इन्होंने इसे लॉन्च किया। कब? अप्रैल फोर्थ 2024 को। The ground breaking treatment called CAR T cell therapy is a major breakthrough in the battle against cancer. तो कैंसर के क्योर करने के लिए ये एक काफ़ी अच्छी टेक्निक है जिसे हम कार टी सेल थेरेपी कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, where was India's first online gaming academy established? देखिए फ्रेंड्स, भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी कहाँ पर स्थापित की गई है? इसको स्थापित किया गया है मध्य प्रदेश में। देखिए, the sports academy will be established with the aim of promoting sports represented in Asian Games and Olympics. आगे बढ़ते हैं, which has become first district in India to deploy five G use cases at ground level? तो फाइव जी उपयोग मामलों की ज़मीनी स्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा बना है? ये बन गया है Vidisha, Madhya Pradesh. Next, which is India's first airport with four runways? तो चार रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? ये बन गया है Indira Gandhi international airport. Next, where will India's first on site iconic place museum be established? Right answer हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे Adichanallur, Tamil Nadu. Next, in which city has Apple opened its first store in India, Apple BKC? तो देखिए यहाँ पे आईफोन निर्माता कंपनी एप्पल इंक ने भारत में अपना पहला स्टोर एप्पल बीकेसी किस शहर में खोला है? तो इसको खोला गया है फ्रेंड्स मुंबई में। बीकेसी का फुल फॉर्म यहाँ पे है बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स।
तो फ्रेंड्स ये हो गए आपके सारे important question related to this topic. I hope यहाँ पे आपको हर एक क्वेश्चन क्लियर है। अब आता है फ्रेंड्स आपका टेस्ट क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। तो आपका पहला टेस्ट क्वेश्चन है, where will be North India's first government homeopathic college to be established. तो उत्तर भारत का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज कहाँ पर स्थापित किया जाएगा, ये आप हमें बताएं। इसके साथ आपका एक और क्वेश्चन है, देखिए, which has become the first state of India to complete hundred percent rail electrification. तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रेल इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? ये दोनों आपके टेस्ट क्वेश्चन हैं, इसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ में फ्रेंड्स पेड पीडीएफ की वेबसाइट के बारे में मैंने आपको बता दिया है, ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर जाकर आप Ravi Sir की जीके और Current Affairs की पीडीएफ को हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में बाय कर सकते हैं। ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो क्लियर है। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.